नमस्कार मैं ललित प्रजापती और न्यूजेटीन के सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है पुनीत भी हमारे साथ जुड़े हुए है आजकल एक देश है बहुत चर्चा में है वो कह रहा है कि कभी उसे ब्रिक्स का हिस्सा बनना है फिर कभी वो कहता है कि म तुर्कि की बात हो रही है अर्दुवान के आने के बात तुर्की में बहुत कुछ बदला है मसलरे उन्हें कहा जाता है खलीफा इसके अलावा उन्हें ताना शाह की उपाधी कई लोग देते हैं इन सबकी बिच अझा तुर्की से चर्चा को शुरू करेंगे और जो पर देखिये तुरकी के अगर बात की जाए तो नाटो का सदस्य है और अमेरिका तुरकी और कई सारे देश यो हैं कुल 32 देश नाटो में और इसके बावजूद तुरकी का जो रंग ढग या चाल चलन जिसको हम कह लें तो वो एक गुट में साथ तो है लेकिन गुट में अपने जो जिस तरीके के उनकी कूट नितिक बाचीत है और वो सारी चीजें उनके ये कह लें कि उनके स्टांस जो होते हैं तुरकी के वो बाकी देशों को चिंता में भी डाल देते हैं क्योंकि तुरकी रशिया जो की नाटो के खिलाफ लट रहा है उसके साथ भी खड़ा है कि बरबर इसराइल ने कारवाई की है और इसी से तुरकी नाराज है क्यों कारवाई की है इसराइल ने बरबर क्यों इसके पीछे कारण क्या है दरसल अभी हाल ही में वेस्ट बैंक में जो इसराइल की तरफ से लगातार हमले किये गए हैं इसमें एक घटना घटी और इस camp इस्थापित या एक बस्ती इस्थापित करने की कोशिश की जा रही थी यहूदी बस्ती इसको लेकर यहां के लोग विरोध कर रहे थे और विरोध कर रहे थे और वो हिंसक हो गया यह इसराइल का कहना है कि वो हिंसक हो गया और इसके बाद IDF ने सैन्य कारवाई की उसकी मौत हो गई और उसको गोली मारी गई सर में और इसी को लेकर तुर्की नाराज हो गया है और तुर्की अब ये कह रहा है कि गंभीर परिणाम इसराइल को इसके भुगतने पड़ेंगे उन्होंने सोशल मीडिया पर तुर्की के राश्टरपती अर्दवान जो हैं सोश कि तरह अर्दवान इसे लिए रहे हैं अर्दवान को आप अर्दवान भी नाम आपने सुना होगा अर्दवान भी उनका नाम सुना होगा और हमने जैसा कहा कि तुर्की बहुत सारे मौर्च ओपर जैसा पुनित अभी डिकूर्ट कर रहे हैं कि तुर्की के जो तरीका है व तो अभी हाल फिलाल के दुनों में बहुत बदला है एक और खास बात यह है कि तुर्की हमेशा पाकिस्तान के पक्ष में खड़ा रहा है कश्मीर के पॉइंट आफ व्यू को लेकर इस वज़े से भारत से भी बहुत चीज़ें जुड़ती हैं अब क्या वाकई पुनीत उसका चाल चलनी या उसका जो रवया है वो ऐसा लगता है कि वो साथ में तो खड़ा है लेकिन फिर भी बाहर अपने आपको अलग दिखाने की कोशिश करता है सबसे बड़ी बात यह कि तुर्की जो है वो मुस्लिम रधर हुट को अब बढ़ावा दे रहा है और यह इसरा गंबीर परिणाम भुकतने होंगे तो उसका मतलव हम समझ सकते हैं कि एक बड़ा युद्ध छिड़ सकता है और तुर्की और इसराइल आमने सामने हो सकते हैं हाला कि दोनों देशों की दूरी बड़ी ज्यादा है और करीब 1200 किलोमीटर की दूरी दोनों देशों के बीच म अगर मैप पे देखेंगे तो उसमें साफ होई ही जाएगा लेकिन इसके बावजूद भी तुर्की जो है वो नाराज हुआ पड़ा है तो आप समझ सकते हैं कि ये इस्तिती गंबीर हो सकती है वाकई और अभी पुनी चुकी जिकर कर रहा है मैं इसराइल के रियक्शन पर भी बात करूँगा लेकिन जब भी इसराइल का नाम आता है ऐसा लगता कहीं कोई उपद्रा तो नहीं हो गया एक मैं ताज़ा अपडेट आपको दे दूँ कि अभी खबर ये मिल रही है कुछ जो एक इंटरनेशनल न्यू सोसाइटी है उसने ये खबर दी है कि जो इसराइल है उसने भी सीरिया पर हमला किया है तकरीबन 16 लोगों के मारे जानी की खबर है तीस से जादा गायल होने की बात भी निकल कर सामने आ रही है इस पर आगे हम चर्चा करेंगे लेकिन आज हमा जैसे आपने बताया कि सीरिया पर उसने हमला कर दिया इसराइल लेबनान पर भी हमला कर देता है इसराइल हिजबला पर भी हमले करता है इसराइल हमास पर भी हमले करता है और हमले जब करता है या वेस्ट बैंक में उसकी सैने कारवाई होती है तो उसके पास कोई ना कोई एक तर्क होता है कि हमने ये क्यों किया है सीरिया पर भी हमला कर दिया तो लेबनान से सटा हुआ है सीरिया देखिए और वहां पर सैने ठिकानों पर हमला किया है उसकी तरफ से प्रतिक्रिया जो आई है वो ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से घाजा से हमास की तरफ से हमले हुए थे बीते साल 7 अक्टूबर को जो हमला शुरू हुआ था वैसा ही कुछ तैयारी जो है वेस्ट बैंक में की जा रही थी और जो लड़ाके हैं हमास की लड़ाके वहाँ पर पूरी तैयारी कर रहे थे और इसलिए ये सैनी कारवाई यहां पर जरूरी हो जाती है इसलिए हमने यहां पर यह एक्शन लिया है बावजूद इसके एकी इंटरनाशनल दबाव बना हुआ है इसराइल के उपर कि ऐसा नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि बीते दिनों हमको याद है कि छे इसराइली नागरिक जो इनको बंधग बनाया गया था उनकी मौत हो गई थी और इसी को लेकर बेंजमिन नेतनियाहू अपने ही घर में गिरे हुए है उनके खिलाफ खुब प्रदर्शन भी चल रहा है अमेरिका भी इससे नाराज था दूसरी तरफ जो मधिस्तता कर रहे हैं अपने सत्ता में बने रहने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि बेंजमिन नेतनियाहू सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले वहां के प्रदानमंतरी हैं तो एक सत्ता की हनक भी आ जाती है और यही आरोप उन पर लग रहा है अमेरिका की तरफ से भी यह कहा गया कि इसकी जरूरत नहीं थी, क्योंकि शान्ति की बात एक तरफ आप करते हो, दूसरी तरफ आप वेस्ट बैंक में सबसे बड़ा हमला लगातार बना हुए, तो ये आप कैसे कर रहा है, दोनों तरफ कैसे चल सकते हो, शान्ति की बात करते हो, और फिर युद्ध भी छेड़े तो इसे लेकर इसराइल का क्या कोई रियक्शन आया है अभी आपकी नजर में आया कि क्या कह रहा है इसराइल के तरफ से कोई रियक्शन तो नहीं आया लेकिन इसराइल के तरफ से ये जरूर बार बार ये कहा जा रहा है क्योंकि अभी हाल ही में जो जिस तरीके से लगातार जॉर्डन से ये मामला सामने आया, जॉर्डन की सीमा भी बिल्कुल सठी हुई है, और वहाँ जो हुई, तो जॉर्डन से इसराइल के रिष्टे बहुत अच्छे हैं, लेकिन इसराइली प्रधान मंतरी बिंजमिन नितन याहू जो हैं, वो ये कह रहे हैं कि इसके पीछे कही कहीं इरान का हाथ है, क्योंकि इरान इस तरीके से प्रोक्सी वाड लगता रहता है, चाहे फिर वो घाजा पट्टी से हमास की बात हो, या फिर लेबनान से हिजबुला की बात हो, वो इसी तरीके से वाड लगता है, और इसलिए ये जो, मैंने आपको बताया कि तीन नियाहू की तरफ से इरान परी जाएगी? दोहजार पचास साथ तक सबसे जादा जो मुस्लिम आबादी वाला दुनिया में देश होगा, वो भारत होगा, तकरीबन दोसौ करोन के आसपास मुस्लिम पूरी दुनिया में हैं, तो तुर्की क्या, क्या इन सब को एक जुट करना चाहता है, अपना दबदबा बताना च सब्सक्राइब के पास हैं, और सब्सक्राइब काफी हद तक खुले हुए मुल्क की तरह उसका व्याभार रहा है, अब मैं वापस इसे पॉइंट पे आ रहा हूँ, कि तुर्की ये सब कर क्यो रहा है, देखे तुर्की जो है, अब अभी अगर बात कर ली जाए, तो पेजिदान की तरफ से इसके पहले वक्त में कही जाती रही है, और जो आप सब्सक्राइब की बात बता रहा है, तो देखे, सब्सक्राइब का सीधा है, बिजनस से दिनिया चलती है, पैसा आता है, पर्यतन को बढ़ावा मिलता है, सारी चीज़े हैं, तो वो उसके उपर जैए लेकिन अर्दौान, मुसलिमों के नाम पर अर्दौान भी तो करना वही चाहते हैं, उसी बिजनस की बात है, वो कहा रहे हैं, यह रहे हैं, अब वो कहा रहा है कि सारे मुसलिम कंट्री एक हो जाहें, अब जब यह बात आईकी तो ओसमें आ जाएगा, और ऑन थाशा ज्यादा साओधी अरब का है वो तुर्की जो है अब नया तुर्क बनने की कोशिश में लगा हुआ है कि हम इस तरफ भी रहेंगे हम उस तरफ भी रहेंगे हम इनके साथ भी रहेंगे हम उनके साथ भी रहेंगे क्योंकि बीते अगर कुछ वक्त की बात कर ली जाए तो तुर सेन्य ताकत की भी बात कर ली जाए तो सेन्य ताकत में पूरी दुनिया में ग्यारवे नंबर पर है तुरकी तो आप यह समझे कि तुरकी अब अपने आपको चाहता है कि एक नया बॉस वैश्विक प्रभुत्व अपनी दिखाने की कोशिश कर रहा है वो अच्छा एक तरफ यह नैटो में है वो ठीक है कि अमेरिका डाटता रहता है इसराइल को कभी कभार पर अंदर खाने तो बड़ी गहरी दोस्ती है अमेरिका और इसराइल की नहीं लेकिन देखिए अभी अभी अंदर खाने दोस्ती है लेकिन अभी जो चै इसराइली मारे गए उसके बाद और ये ये जो वाकिया हुआ वेस्ट बैंक वाला जिसके बारे में हम जिक्र कर रहे थे जिसमें तुर्की अमेरिकी नागरिक्ता दोहरी नागरिक्ता वाली महिला जनका नाम है आईसे नूर एक्जी इगी इनकी जो हर्तिया हुई है इनको जो मार डाला गया इसमें चुंकि ये मूलकी भी थी, तो दो मुलक ऐसे हैं, अभी तक हमको, अगर वहां के नागरी को कुछ हो जाता है, तो सबसे ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं, जैसे इसराइल पहला तो है, और अमेरिका उसके पहले है ही अमेरिका फर्स्ट उसकी पॉलिसी भी रही है तो एक तो ये नहराज़गी, दूसरी बात कि अब वैश्विक दबाव इसराइल पर बढ़ता जा रहा है बीते कुछ दिनों में देखा जाए, तो वैश्विक दबाव इस लिहास से बढ़ता है, कि लगातार, अमेरिका भी ये कह रहा है कि शांती स्थाफित हो जाए, हमाँ से युदह खत्म हो झाए, फिर दूसरी तरह ब्रिटेन ने भी अपनी सैन्यमदद जो ब्रिटेन की तरफ से दी जाती थी, यालन कि ब्रिटेन डायरेक्ट डील नहीं करता है, ब्रिटेन डारेक्ट डील नहीं करता है हतियार नहीं सप्लाई करता है लेकिन ब्रिटिश कमपनिया उनको निर्यात का लाइसेंस देने का काम करता है तो उसको भी क्योंकि ये ब्रिटेन भी मान रहा है कि अंतराश्री मानव अधिकार कानूनों का उनलंगन हो सकता है इन हथियारों के इदम पर कुल मिलाकर प्रेशर बनाने का खेल ये पूरा चल रहा है और तुर्की भी यही कर रहा है तुर्की भी इंडारेक्ट प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहा है इस्राइल के उपर ये बहुत अच्छी बात लगती है अमेरिका की या जो हथियार का दंदा करते है ये इतनी मासूमियत से मानवादिकारों की बातें करते है और हथियार धढले से सप्लाई करते है तो क्या ही माना जाया आपने ब्रिटेन का खिर किया अमेरिका का खिर किया अंदर खाने से इसराइल में वैसे विरोध प्रोदर्शन लगातार बाढ़ रहा है क्या नेतन्याहू की इस्थितियां लगातार बिगड़ती जा रही है हाँ बिल्कुल नेतन्याहू की इस्थितियां जो है वो लगातार बिगड़ती जा रही है प्रेशर बढ़ता जा रहा है और हमले देर हमले आप आपने जैसे बताया कि सीरिया पर हमला कर दिया उधर लेबनान भी बिल्कूल सटा हुआ है उधर एक हमला और हो गया हमने आपको बताया कि तीन इसराईली नागरी को की हंडिया करदी गई गाशा पैटी जो है वहां पर पहले ही चल रहा है जा रहा है युद्ध शांती की बात कहीं थी कि नौ देनों तक शांती अलग-अलग शेत्रों में शांती लेकिन उम्मीद तो यह की जा रही थी ना कि शांती हो जबकि हैरानी की बात यह है कि बेंजमिन नितन्याउ आप सूचिए कि अमेरिका के विदेश मंत्री ब्लिंकन ज सके वो यह कह रहे हैं कि हम उस लेवल पर या उस बिंदू तक पहुंचना चाहते हैं आप समझ रहे हैं कि युद्ध हम अभी भी बंद नहीं करेंगे और इतना तोड़ देंगे इतना तोड़ देंगे उसके बात फिर शांती की बात होगी एक प्रकार से उनका इशारा यह होती है साल 2023 की ग्लोबल फायर पावर की अगर बात कर ली जाए तो इसराइल का नंबर इसमें 145 मुलकों की ये ग्लोबल फायर पावर होती है इनकी लिस्ट है इसमें इसराइल का नंबर 18 नंबर पर है जबकि तुर्की का नंबर 11 नंबर पर है एक तो ये बात हो गई दू यह इसके उपर हमला कर दिया एक खबर यहां आती है ईरान पहले से है लेबनान पहले से है और यमन यह सब भी साथ में तुर्की के आकर खड़े हो सकते हैं और यह बतकिस्मती से सब परूसी परूस हैं . पलोस में आप देखे ना सबसे बड़ी बात क्या है कि दुनिया कितनी बड़ी है आप और हम अभी जिकर कर रहे थे जब मैप में सारे सब कुछ देख रहे थे दुनिया इतनी बड़ी है लेकिन दुनिया का पूरा का पूरा फोकस कहां मेडिली इस्ट पर जाकर टिक गया है वहाँ पर देश आपस में उल्जे पड़े हैं, सबसे बड़ी बात है कि इसराइल, कहते ना कि आपी ने, पिछली बार जब हम बात कर रहे थे, कि पड़ोसी हम चुन नहीं सकते, पड़ोसी तो हमको मिलते हैं, तो पड़ोसी मिले हैं, और पड़ोसी मिले हैं, और पड़ोसी हमले किये जा रहे हैं, सैनिय कारवाई की जा रही है, तो यह सब क्या चल रहा है, बड़ी हैरानी होती ही वहाँ की तस्वीरे देखकर, आप सोचिए कि किस हालात में वहाँ के लोग, किस भए में वहाँ के लोग जी रहे हैं, बिल्कुल सही बात है, पॉड़ उसी हम चुन न एक जी इगी, हाँ, तो चुकि उनके पास दोहरी नागरिकता थी, एक तरह से और प्रवोक करना है, अमेरिका इस अमेरिका, अमेरिका के बारे में दुनिया जान के बारे में बात करेगा, लेकिन अपने नागरिक को कुछ होना नहीं चाहिए, इसके बाद अमेरिका की सारी policies बदल जाती हैं ये तैय है तो बात वहीं से शुरू हुई थी कि पड़ोसी आप तैय नहीं कर सकते हैं दोस्तै कर सकते हैं और जो दोस्तै आपने किये हैं वही अगर वही आपसे नाराज हो रहे हैं तो फिर ये सवाल है और एक बात और है कि ये चर्चा इस वज़े से भी ज इजाज़त दीजिए कुछ और आप देखना चाहते हैं सुनना चाहते हैं आलोचना हैं उन्स आपका बहुत स्वागत पुनीत कर भी धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया